तुड़ेस लेक्टरीज मैंकर नॉमिक्स थर्ड मेजर्मेंट अफ जी एन पी विदिनकम अप्रोच कौमी पैदावार को हमने जमाइश करनी है विदिनकम अप्रोच सबसे पहले हमरे पास विजिज है विजिज का मतलब तमाम सैदरीज पैमेंट्स बॉनसीज कैश प्राइजीज जो कि हमें फिजिकल या मेंटल सर्विसिस पर करने पर अदा करनी बढ़ती हैं उनका हम बेजिस बोलते हैं वो तमाम की तमाम इंकलूड करेंगे तो हमारे पास जी एन पी विदिनकम अप्रोच आएगी नमबर टू इंकम में है इंट्रस्ट जिसे हम उद्व में सूध कहते हैं तमाम इंट्रस्ट अर्ड भाइदा पीपल कोणा हैं एक साल के अच सागे अंदर जब हम मैक्रो Florence की बात कर रहे हैं मैक्रोblack आच बी विदिनकमिक तुम्स के बात करते हैं हैं लोगों ने अपने बैलंसे रखवाए हुए हैं उसके उपर जो इंट्रस्ट कमा रहे हैं इंट्रस्ट अगेंस्ट फॉरंड सेक्यूरिटीज जो फॉरंड सेक्यूरिटीज होती हैं उसके उपर इंट्रस्ट बांड्स को इंट्रस्ट को किसी भी फॉर्मेट में जो यह पर वो भी हमारी कौमी आंदरी में शामिल होती है एक साल के अंदर तमाम लोगों के कमाई हुए इंटरस्ट अगेंस्ट अल्डूस स्क्यूरिटीज डिपाजर्ट सेविंग्स इन्वेस्मेंट बॉंड्ड वेट एक्षर बहुत सारी जीजिए इसके अंदर नहीं एक्से उसमें उनके क्राय की घर हो गए उसमें बिल्डिंग्स होगी प्लाजे होगे जिनका भी वो क्राया वसूल करते हैं जिसका लगान वसूल करते हैं वो तमाम एक साल करसा के अंदर जो उन्होंने वसूल की इसमें जो सेल फाउंड हाउस होते हैं वो भी शामिल होते हैं में वो कौमी हम दिन में कराया शुमार किया जाता है तो इसलिए जिसमें आप रहे हैं जो आपका अपना जाती घर उसका भी कराया शुमार किया जाता है है जिसएी होती है जैसे किंड़ अ करूबरी आज्मिया शुमार के चैसा होनी इसके बाद पॉस्ट है उसंख्तर समय शॉल पर्परफॉर्टर होता हुए सिंगल गरोबर जो के केला करबार देख साह करता है जोएंट स्टाउब कमपनिज होती है जिनमें सरमाय को कठा कर ली जाता है और कठा करके सब्सक्राइब 8 से 10, 20, 15, 25 जो हैं करबार करते हैं सिर्फ पार्टर्शिप में दो लोग होते हैं दो लोग मिलके partnership करते हैं श्राकरदारी के साथ कारवर करते हैं तो इसको भी जो profit को भी sum up कर लें सारे साल के को तो हमारे पास जो कोमी आमद्दी है इसको बोलेगे national income at factor cost factor का मतलब है land labor capital organization तो इनको जो हम pay करते हैं land को rent pay करते हैं labor को wages pay करते हैं capital interest pay करते हैं organization जो है वो profit gain करती है तो यह सारी चारो को चारो cost माझ जाती है factors की so that's why we call it N.I. national income at factor cost इसके बाद हमारे पास net national product N.N.P. G.N.P. का concept तो है के एक साल करसा के अंदर उस मुलके factors of production मिलके जो भी पैदावारियत करते हैं plus foreign remittances उसको जमा कर लें सारी amount को सारी चीज़ों को कुल अशिया को services को तो हमारे बस cross national product खाम कौमी पैदावार आ जाती है लेकिन अगर हम net की बात करें net national product तो net national product का मतलब होता है ऐसी amount जो के काबले खर्च है काबले तसर्व फामदनी है इसको सरकार खर्च कर सकती है अब जी एन पी के अंदर depreciation भी शामिल होते हैं depreciation analysis का मतलब होता है तोट पूट के अखराजाद के सरकार ने एक चीज़ पिछले साल ली है 2019 में तो उसकी तोट पूट के अखराजाद जो हैं वो हर मत 10 रुपे आते हैं तो वो जो 10 रुपे अखराजाद हैं उसको हम साल से multiply कर लें तो 120 रुपे साल के बनते हैं अब उस 120 रुपे सलाना अखराजाद हम जो है वो अपनी कौमी आंदली में से माइनस करेंगे क्योंकि वो उस चीज के ओपर खर्च आएगा जो चीज अल्डेडी चल रहे है बर्राम वो चीज ना का रहा हो जाएगी तो इसलिए उस चीज को करामद रखने के लिए हम क्या करते हैं उसके ओपर सलाना जो है वो पैसे खर्च करते हैं जिसकी बज़ा से फिर वो चीज रनिंग पोजिशन में रहती है तो वो जो अखराजात हैं उसको हम डैप्रिसिशन लाउंस बोलते हैं लहाजा वो अखराजात कमाए हमने उसी साल ही होते हैं फर्च करें 2019 के अंदर चीज़ हमने खरीदी है तो 2020 का जो हमारा बज़ट बनेगा उस पूरे साल के अंदर बज़ट के अंदर से हम 120 रुपे उस चीज़ के लिए मुक्तस कर देंगे तो लहाजा वो 120 रुपे हम खर्च नहीं कर सकते हैं उनको हम NNP में शामिल होंगे जो जाता हम खुद से कर सकते हैं को खालस कोमी बादाबार भी का जाता है इसके बाद है नंबर थी नेशनल इंकम NNP is the submission of market value of all goods produced and services provided in a country in a year तो NNP का और NI का जो बहुत ही मैसान तरीका है का आपको बताता हूं NNP का मतलब है Net National Product कि साल भर में जो खालिस शकल में हमने चीज़ें हासल की हैं उनको मैं NNP बोलते हैं अब खालिस और खाम का फरक जो है मूँ थोड़ा सब क्लियर करहूं आपको अगर GNP को पढ़े तो हम करते हैं जी खाम कौमी पढ़े खाने ख् mots खाम कोमी पढ़े ख्म, खालिस, कोमी पढ़े खार, सुर्य, तू उसका फरक यह है कि एक चीनी का भोरा है सैक ऑफ शूगर अब शूगर का जो सैक है जो बोरा है उसका वजन है जो आदा किलो उसके उपर धागा लगा है शूगर का बोरा है मैं एक एक्जामपल दे रहाँ और उसमें चीनी जो है वो टोटल है पसाद पचास केजियर्स अगर तो हम बोरे को भी शामिल करें तो बोरे का वजन रोटल बन जाएगा बोरा प्लस शूगर जो उसमें आईटम है उसका वजन साधे पचास किलो बन जाएगा क्योंके आदा किलो का हमने बोरा लगाया जिसमें दागा, बोरा रचीज इंकलूड है और अगर हम उसमें प्यूर चीनी देखें कि प्यूर शूगर जो है वो कितनी है वो प्चास के जी तो very simple कि बुरे के समेज धागे के समेज हर चीज के समेज जो वेट है उसको हम खाम बजन बोलेंगे या खाम पैदावार कहेंगे और अगर हम सिर्फ और सिर्फ उसकी चीज की वैलियू निकालने जो अंदर उसकी चीज है वो देखे कितने के जियस है तो उसका हम खालस पहला बार बुलेंगे तो चीनी खालस तोर पे उसमें पचास के जियस है जब कि खाम उसका बजन जो है वो साड़े पिचास किलो है तो ये खाम और खालिस का फर्क है तो अगर हम खाम इंकम की बात करते हैं तो जी एन नई से हम कहते हैं ग्रॉस नेशनल इंकम और एक अन एन नई होती है नेट नेशनल इंकम तो वेरी सिंबल gross national income जिसे हम taxis को minus कर दें sub-sities को plus कर दें तो हमारे पास क्या जाता है खालस कौमी आमदनी जिमारे पास personal income personal income का मतलब है कि लोग जो है वो एक साल भर के अर्शा के अंदर कितनी आमदन कमाते हैं उस में जैसा कि लिखा इसमें कि as the case of transfer payments like pensions, unemployment losses, social security losses and stipends on the other side it may also be happen that despite offering the services some people remain deprived of the payments it is the case of taxes on profits welfare reduction on distributed profits तो इसमें सब चीजें शामिल उसने कर दी हैं personal income में transfer payments transfer payments का मतलब है वजाय, थाह, pension, non-employment losses, social security losses, stipends वो सब चीजें जो हैं उसमें शामिल होती है अब इसमें disposable personal income है disposable personal income का मतलब है जैसे कि आपने GNP और NNP का concept पढ़ा, ये सेम वही concept है personal income और disposable personal income का personal income का मतलब है तमाम साल बर की आमदनी जो कि एक बशिंदे ने अपनी mental या physical services पे करके जो है, वो हसल की है उसकी साल बर की आमदन को हम क्या कर लेंगे, प्रस कर लेंगे लेकिन उसकी साल बर की आमदन जो है, वो काबले तसर्रुफ नहीं है वो सारी की सारी आमदन अपनी खर्च नहीं कह सकता है क्यों? क्योंकि उसकी आमदन की साल बर की आमदन के ओपर एक tax भी लगता है जिसको हम income tax कहते है अब फर्स करें में इसकी मिसाल देता हूँ शोटी सी कि एक बंदे की परसना income 100 रुपे है साल बर की और उसके उपर पांच रुपे साल का tax रसलाना अब वो बंदा औरिजिनली 95 रुपे इंकम का मालिक है ना के 100 रुपे का कि जो खर्च कर सकता हामदन वो 95 रुपे खर्च कर सकता है बाकी जो पांच रुपे हैं वो tax उसकी deduction हो के उसको मिलेंगे आमदन उसकी वो है तो और पांच रुपे जो उसने कटवाए है वो भी उसी की आमदन उसीने कटवाए है लेकि लेहाज़ा एक government का concept होता है सरकार का निजाम में मुलके अंदर जो के सरकार मामला चलाती है तो उसको भी हमें tax pay करना पड़ता था कि मुलकी मामला चलते रहें तेसलिए हमारी जो personal income है वो साल बार की कमाई हुए आमदन और जो disposable personal income है उसका मतलब है उसमें से tax माईनस कर दे जाएंगे तो वो disposable personal income बाकी बच जाएगी GDP है if we subtract the income earned through foreign services we get GDP कि GNP में से foreign remittances को माईनस कर दो हमारे पस GDP बन जाती है यह आज का lecture हमारा इंशालला लेक्स लेक्षर में आपसे मुलकात होगी Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh